अलो बच्चों, बेलकम टू पी वीर स्टडी, आज की इस कलास में बात करेंगे कर्चा दस के अंसी, आर्टी मैथमेटिक्स और इक्सरसाइज 13.1 का कोश्चन नंबर सिक्ट 13.1 का कोश्चन नंबर सिक्ट ध्यान से पढ़िए कह रहा है कि यदि कोई बरतन, एक कोई बरतन है, जो खोखले अर्थगोले यानि हेमी स्फेर के आकार का है, जिसके उपर एक खोखला बेलन अध्यार उपित है, मिन्स उसके उपर एक सिलेंडर भी रखा गया है, अर्थगोले का ब्यास 14 सेंटिमीटर है, और इस बरतन यानि पातर की कुल जो टोटल उचाई है वो 13 सेंटिमीटर है, इस बरतन का आंतरिक प्रिष्टिय छेतरफाल यानि इनर तरफे सेरिया आपको फाइंड करना है, चलिए मैं आपको फिगर दिखाता हूं, देखो बाबु यहाँ पे एक चीज आपको समझना है, एक जो आर्थगो बनाना आपको आता है, भाई यहाई से कुछ बनेगा, देखो यह अर्थगोला तो कम और कुछ और बन जा रहा है, ऐसे सुंदर सा बना लेंगे हम, फिलहाल अभी हाउदी जैसे बनता है, इसके उपर एक बेलन लगा देंगे, देखो, इसके उपर एक बेलन लगा और यह टोटल आपका 13 है, इसे आपको ध्यान रखना है, और यह सेबन दिया है, यह सेबन दिया याद रखना, तो देखो, सीधा सा बात है, अगर यह अर्थगोला 7 सेंटिमेटर है, यह टोटल 13 है, तो भाईया यह जो बेलन नबावू यह 6 हो जाएगा, बोलो हो जाएग और इसको इधर को नहीं, इधर को कर लीजिए, ठीक है, जो भी है आपका, समझ गेना आप, कहने का मतलब यह कितना अच्छे, यह 7 है, यह 14 है, यह 13 है, यह है बाबू, तो जो सेमी स्फेर है, आपका यह यहाँ से अगर हम बात करें, तो यह भी तो साथ होगा, यानि इसकी है बरतन का परिस्टियजिए छेत्रफल बरा बर लिखने वाला कंम आप कर यह लिखिए, फटफटR Cir bump ही लिख ली जी अब बरतन का पुरिश्टियजिए छेत्रफल वह लगाओ नहीं यह बगा ओने लाओगender से बात है, आप सेलेंडर का CS लगाओगे चर रफ शर debit लगाओ पहले इस फेर वाला को भी कर सकते हो देखो सिलेंडर का अगर लगा दोगे आप तू पाई आरेच ठीक है सी यह से आप जानते हो सिलेंडर का पढ़े हो मैंने पहले पढ़ाया है तो क्या हो जाएक बाबू आपका यह टू पाई आरेच और प्लस देखो जो अर्द ऑर्द गोले का छेतर फल जो है जोड़ोगे इसके सिलेंडर वाले में तो टोटल इनर का अंदर का न तो इनको जोड़ोगे अर्द गोला का आपको परता है कि हुट पाई और इसको एक यह होता है अब इसमें काम कर सकते इसमें बाबू आप तू पाई आर कामन ले लो तो एच प्लस आर बच जाता है तू इन्टू पाई कमान बाइस बटा साथ आर कमान साथ अभी देखे हो एच यह नी हाइट आपका छे है और प्लस आर कमान साथ है हल कर लीजिए कुईस्टन को इसक्रीन से दफा कर दीजिए यह यहां से भाग जाएगा थोड़ा साइड में कहीं भाई हट जाए रहे हट जा यार हट जा हट जा काये को टंडा करके रखा इक्दम से चल देख उसी को सेबन से सेबन कर जाएगा यह मल्टीपल करोगे 44 यह जुड़ेगा 13 हो जाएगा तेरा चोका बावन हाफील आया यह आजाएगा आपका आंसर आगया फाइनल किसी को कोई डाउट है दो बताओ नहीं न यह कुश्चन आपका कंप्लीट हुआ इसके बाद देखेंगे अगला कुश्चन नंबर फाइब देखो बेटा आप लोग ज्यादा बड़ी कलास देखते नहीं हो कमेंट करके बताओ वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेर करो कि आप देखना चाहते हो एक घंटा तो मैं बहुत सारे कुश्चन करवा हूं फिलहाल इस वीडियो में इतना ही अगला कुश्चन अगली कलास मे थैंक यू वीडियो ज्यादा सेर करिए और बताइए कि आप कितना देर पढ़ना चाहते हो एक गंटा आधा गंटा दो गंटा कितना देर चाहते हो कमेंट करो नीचे हलो बच्चों कैसे हो आप सब उमीद है कि आप सब बहुत अच्छे हैं और कलास आपकी बेतरीन चल रही है साम के साथ बच्चों के आपका कलास सुरू हो चुका हाई स्कूल का तो बच्चों ध्यान से देखना बाबू आपका exercise 13.1 चला कोश्चन नमबर 4 कोश्चन कह रहा जो प्रिष्टिय छेतरफल है फोस है प्रिष्टिय सॉलीड है उसका एरिया फाइंड करना है बहुत ही अच्छा है यह देखिया ऐसे समझ लो गहां कि घंआकार बलाक है तो घंआकार का बलाक का मतलब मानलो ऐसे बना है यह घंआकार दिख रहा है आपको इसको इसके ऊपर रख दिया ऐसे कुछ बन रहा है कि रहे हो कि नहीं बहुत एक गेंद को अगर काटों गे तो काटोरी जैसे बनेगी ना अदी अर्द्गोला का मतलब ही होता है ना गोला का मतलब फुटवाल हो गया एक बाल हो गया अगर एक कटोरा इसके जैसे आओर और तो पहला निकल गया तो निकल गया इसका जो अधिकतम ब्यासाइब हो सकता चाहिस ऑड़िय ज्विज़ों में का da रहा है तो पहला आंसर निकल गया कि सकते हैं अगली कहांई बं रहा है अब इस का हमें क्या करना च्छेत्रफल निकालना च्रीया करना है कि यहर संझ लेजिए जो मैं लिया हूँ एक टिब्बास पहले में पूरे का एरिया आंप करें एक द्यान रहे अगर ऊपर से इसको ड्हाद का गया है तो जो उपर वाला इसका भाग है देखो इसमें छे फेस होता ना घन में एक इधर एक इसके जश्ट आपोजित इधर दो एक नीच्चे तीन एक उपर चार एक इधर पांच एक इधर छे लेकिन इसमें पांचे फेस का हमें एरिया निकालेंगे याद रखना क्योंकि छठा फेस तो इससे ढटका है न दिकालेंगे लेकिन द्यान रहे में क्या करेंकर के हम ट्वा agriculture का उपर आपके और लो और बनेगा वोई कि व्रित आकार होगा बोलो भाई गिर न जाए एक मिनट रुके रहो देखो मैं दिखाने लिए तो टेना कर रहा हूं अगर हम इसके ऐसे लाइन खीचे चारो तरफ आई से तो गोला गोला बनेगा लाइन ना व्रिताकार बनेगा ना तो क्या करेंगे टोटल जो घंद का छेत्रफल होगा उसमें स ब्रित वाला छेत्रफल घंद गहटा देंगे और घंद के बाद फिर क्या करेंगे तक चलोग यह जो उपर अर्दगोला इसका भी तेरिया उसमें पूछा है अर्दगोले का छेत्रफल जोड़ देंगे समझ में आया ना पूरा घंद का छेत्रफल का सुत्र लगाओगे उ आएंगे हम बोर्ड में तो समझ में नहीं आएगा क्योंकि यह आपका 3D फिगर है तो 3D फिगर आपको समझा के दिखाना ही पड़ेगा समझ गए ना तो चलिए बाते समझ गए ना अब लिख लो फिर बाकी फिगर आप लोग बना लेना मैं बना देता हूं काम चलाओं द लिख लीजिए आगे लिखिए प्रिष्टिये फोस का छेत्रफल बराबर जो जो बोला हूं लिख लीजिए फट से टाइम नहीं जादा इंग्लिस वाले लिख लेंगे अब टी एस ए आफ शालिट ओके तो पूरे पूरे जो क्यूब बना है आपका क्यूब का एरिया लगाओं और फिर माइनस तरकल का एरिया याई पाई आर इसक्वाइर इसमें से सप्त्रेक करोगे और फिर प्लस टूपाई आर इसक्वाइर याई आर्ध गोले का जो छेत् साथ सेंटीमीटर कही थी क्यों बाबू कहा था ना भाईया साथ सेंटीमीटर कहा था ना तो यह सब साथ साथ सेंटीमीटर याई जो है वो कितना है सेवन सेंटीमीटर है लेकिन रेडियस कितना होगी यार तरकल की रेडियस जो गोला रखा गया उपर कटोरा उसी का तो र तोरे का उपर ही भाग था वही तो ब्रित क्या कार का था तो शाड़े तीन है मारक दीजिए आए इधर थोड़ा पीछे कर लेते हैं इसको जिक्स एक की जगा पे सेबन यानी स्कॉयर माइनस पाई कमान 22 बटा फात इंटु इस आर कमान शाड़े तीन लेकिन एक चीज और आ बचेगा तो पहले इसको छोटा कर लो यह प्लस में है change बड़ा होता उसका चिन लगता है तो यह प्लस हो जाएक कमान 22 गटा साथ इंटु आर कमां 3.5 है इसे लिए दो बार करोगे ठीक है अब आपका ये छे गुड़ा सेबन कवर कितना हो जाएगा फोटीनाइन लिख लिया अब क्या करोगे इनको काट दोगे ये प्लस आपका 22 इंटू 5 का इसमें मल्टीपल करोगे 1.75 इतना आपको गुड़ा घटाना आता है आता है ना इनका गुड़ा कर लो छे नमाई चववान हाफिल आया पांच और छे चवबिस पांच बनती 294 प्लस इनको आप गुड़ा करोगे तो 38.5 आएगा सम्थिंग ब 326 होता है ना तो यह आप कर लो इनका मल्टीपल 38.5 आएगा इनको जोड़ लो बभू आप जोड़ लो तीन सो बत्तीस अब दसम लो पांच और फेंटी मीटर का स्कॉयर आएगा जो गोला दिया था उसकी एरिया या फिर इसमें क्या दिया था देखो सेंटी मीटर में था सेंटी मीटर में है ना तो क्या करोगे सिंपल सा है सेंटी मीटर इसकोर आएगा यह हो गया आंसर फाइनल आपका क्वेश्चन नमबर फोर खतम हुआ लिख लीजिए और बहुत मैंनित कर रहा हूं सेशन को लाइक जरूर करिए मैं बच्चों का नाम बोल देता हूं जो अ सिवन भी स्कर्मा जुड़े हैं आनंद पाल जुड़े हुए कुमारीनीता जुड़ी हुए शिवांगी जुड़ी हुए पूजा ठाकर अर्विंध लोकुस कुमार निसांत कुमार और तो बच्चों आप भी डिले जुड़िए हमारे साथ देखते रहे हैं मैं सबका कमेंट देख रहा हूं कुछ भी डाउट है कमेंट करो बताया जाएगा कि अलो इस्टुडेंट्स वेल्कम टू पीवियर स्टडी बच्चों जैसा कि आपको पता है कि सामको साथ बज़े आप हाई स्कूल की मैस पढ़ते हो कच्छा दस्की एक्सराइज 13.1 चल रहा है इसमें टोटल नौ कोश्चन है और छटा कोश्चन में बताने जा रहा हूं इ स्कूश्चन नंबर छटमा देखते हैं थ्यान दीजिए कि दवा का एक कैप्सूल एक बेलन के आकार का है दवाई खाया हो सभी कैप्सूल जानते हो नहीं जानते हो तो किसी मेडिकल इस्टोर पर चले जाना और कह देना चाचा मुझे एक कैप्सूल दिखा दो मज़ रहा आऄ और कमेंट करके बताना आप केप्सूल देख्यों चलो काच पर एक अर्धगोला बनेंगा न कोई बी काटल jeste कि क्या होता गोला बनें जाता आफ गोल्त वैसे दोनों तरफ आफ पर अर्धगोल लगा है कैपसूल की टोटल लंबाई 14 mm है और इसकी जो यह रेडियस है वो 5 mm है आपको देखो फिगर में दिख रहा है दिख रहा है ना इसका प्रिष्टी यह छेत्रफल मतलब सी एस ए आपको फाइंड करना है कर्ब सर्फैसेरी आपको फाइंड करनी है देखो बाबू पहले तो मत व्दब समझतों तुम बात मीं कुछ भी कर सकते हो है यह टीन बहल रहा रहा हूं गईयाव्र समझना एक वह थोड़ा है नहीं कि आप untuk repart mayd कुला याँ थोड़ा थाइम लग जाता बनाने में यह पहले इतना देखो दू छिवली अकों आप चल भी पालन की अकार का पाले इतना समझो यह बीच वाला भाग कट देखेंदर आई और कि वो थोड़ा एन दो इसे होता है यह कर्णि अ रहता है यह दो कर दो और दो है यह जो घैसे होता है यह होता है यह को आख सारफय में यह जो है कि यो अाखर फ押कोर लगदन रहता है장님 कि समझ रहे हो ना समझने की कोशिज करो बीच में क्या एक सिलेंडर क्या करका है तो क्या तीन पार्ट बना ना तो क्या करोगे प्लेंडर का सी एसे निकालोगे कर्व सर्फेस एरिया और प्लस डो अर्द गोलों का कर्व सर्फेस एरिया फाइनल में आपका पूरा कमपलीट यही तो मैं लिखा रहा था लिखलो फट से जलदी से टाइम बेश्ट ना हो जो बच्चे कमेंट करने परिशान बिल्कुल ना रहे मिटा क्लास खतम हो जाएगी तब मैं कमेंट देखूँगा लाइस्ट में ठीक है चलो यह हो गया complete जो लिखना था लिखने वाली बात रोक के लिखना चाहिए ओके बेलनाकार भाग का प्रिष्टिय छेत्रफल मतलब का जो कर्व सर्फे सेरिया होगा उसका फर्मूलाब लगा दोगे सिंपल है तो पाई यार कामन ले लोगे इसमें यच बचेगा इसमें एक आर बचेगा इसमें भी आर बचेगा है ना अब देखो में पॉइंट का है देखो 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 भई देखो यह टोटल फाइप है याद रखना यह टोटल क्या फाइप में है समझ रहा हो ना और इसकी रेडियस क्या हो जाएगी फिर बीच से अकर इनको ऐसे करोगे तो 2.5 ना यहां समझाने के लिए लिख र है टोटल फॉटीन में है तो जरा एक मिनट यह बताओ मुझे यह भी आपका 2.5 है यह इतना यह एक मिनट देखो यह लाइन में खींचांव इतनी जितनी आपको दिख रहे है यह टूपॉइंट फाइप है यह यह लाइन क्या है तो पॉइंट फाइब यह समझ रहा हो यह यहां पहले रखना है वह कितना है द्वोलू किटना यह भाई सफ निकलते हो क्या होता है औहलु अगर यह-पांच है olina risking 20 mm तो यहीं से आधा करोगे नहीं से आधा करोगे नहीं किसी क्या है अगर 5 mm तो इजपी सिलेंडर का विधी रहा है कि यहां पर अपर एक टा रख दो में आघे इसलिंडर का yani साथolt छोग्याज रखना टो पॉइंट रखना क्यों से मतलब समझ रहे हैं हाइट किसका सिलेंडर का कि कितनी हाइट है मतलब इसकी उचाई कितनी है अगर इसको ऐसे खड़ा कर लो चुनार लेकिन इसमें दो हे मिस पएर निकल रहे हैं किनारों पर किनारों पर यह जिनकी लेंद्ध धाई भाई फ्याइम है तो चाचारो ध्यूमिजर निकल जाएगा ये और जुब धर भी ये श्चतन बचेगा भोलो समझ भाएगी नहीं भाई अमें इधर निकल गए तो बीच में नौ बचा थैंड़ कें नौ किनारे पर लगे उनका भाई तो रेडियस बस हल कर लो होताफाने सवाल में कुछ भी नहीं एकदम हलुआ है क्यूं है ना चलो आदेखो बहुत सिंपल है बभुआ देखो बहुत-बहुत मज़ेदार है कि दम लड्डू है कि दम देखो कैसे एक सिकंड रुको नीचे दिख रहा है न इनको अटाओ एडवांस में आ गए छेकाने चलो आप देखो यह टू इन्टू ट्वंटी टू अपांसे बानी इन्टू टू पांट फाइफ ए भाई रुक के यह नव पांच चौदा हो जाएगा ना अरे ढाई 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 पांच और नो चौदा 14 आसान है ना साथ से काट दो साथ दून पीस में में स्कॉएर चूकि में में इक आई चल रही थी हर जगा बात पक्की यह आ गया कैपसूल का प्रिष्टी यह चेत्रफाल यानि कर सर्फेस एरिया आफ कैपसूल इक्वाल 220 टूंडटी एमें में स्कॉएर को अगला कोश्चन देखेंगे बच्चों आप आज के लिए इतना ही क्लास आप बहुत बड़ी देखते नहीं हो फिलाहल अगला कुश्चन अगली क्लास में बहुत बहुत थैंक्यू अपने कोई विचार होंगे कमेंट करके बताएगा और मुझे यह कमेंट जरूर करके बताना कि आप कितने घंटे पढ कि काम को साथ बजे से कच्चा दसके अंसी आएटी मैथमेटिक्स होती है उसी करम में हम लोग एक बार फिर से उपर स्थित हैं आपकी कलास लेकर के चलिए ध्यान से देखिएगा चैप्टर 13 चल रहा था पृरिष्टिये छेत्रफल सर्फेस एरिया वाला चैप्टर चल र तंबु का अब तंबु क्या होता तंबु को इंगलिस में टेंट बोलते हैं यह ऐसे हैं देख लो फिगर में दिख रहा है ना बस इसमें यह समझ लो कि जो आगे गेट खुला है लग राइस में घुशने के लिए जगा बनी है इसको भी बंद कर देना है क्योंकि इसमें कपड़ा लगा है वह मोड़ा गया बगल में पर्दा मोड़ा गया ना तो मोड़ना नहीं पूरा-पूरा खोल देना है तो चारो तरफ से ढग जाएगा तो उपर आप देखो यह कौन की तरह संकु आकार है नीचे सिलंडर के आकार का है आपको इसमें थोड़ा कम समझ में गी सब्सक्राइब जिस पर एक संकु अधियर उपित है यह दिर नाकार भाग की उचाई करमसा 2.1 मीटर और कार बाग की जो उचाई में कितना कपड़ा लगेगा और इसका कुल एरिया क्या होगा यह हमें निकालना है इसके साथ इसका कुल लागत निकालना है अगर 500 रुपए प्रती मेटर स्कॉर की दर से कपड़ा का जो चार्ज है वो लगे तो कितना खर्चा आएगा इस तंबू में आई इसका फिगर बनाके आपको दिखाते हैं बच्चों सबसे पहले हम एक तंबू बनाते हैं जैसे यह कहा है नीचे एक सिलेंडर का आकार का है ऊपर इसमें एक कौन के आकार का लगा हुआ है यह आपका टोटल फिगर कुछ ऐसे ही बन रहा है ठीक है इसमें तिरिया कुछ आई क्या दिया है बाबू 2.8 मिटर दी गई है यह क्या दी गई है टू पॉइंट मिटर कुश्चन एक बार फिर से स्क्रीन पर देख लिजी आप वो क्लियर हो जायागा और कहरा कि यह बेलनाकार भाग की उचाई और क्रमसा 2.1 मिटर है कहने का मतलब इसमें इन्होंने थोड़ा सा साटकर कर दिया है बेलनाकार भाग की जो उचाई है और जो चोड़ाई है वो ऐसा कुछ दिया इन और इसकी यह दिया चोड़ाई यह दिया वह यह पूरा-पूरा यह पूरा-पूरा-फोर मीटर है ठीक है इसकी चोड़ाई फोर है तो यह आधा अगर हम बात करें ध्यान देना सिरफ इतना उप जो दो होगा की नहीं बोलो यानि इसका रेडियस तू होगा ना चुकि पोरा जब फोर है कंपलिटली तो आधा क्या होगा दो होगा और इसमें क्या दिया है अभी के लिए तो फिलाल और कुछ नहीं दिया है आई इसका सलूशन करते हैं देखिए मगर प्यार से कुश्चन को चलिए क्या कहता है जो दि तम्बू कुट हुआ का नहीं गया है नीचे जमीन पर कपड़ा नहीं भीछाया गया है सिंपल सी बात है कहीं भी टेण लगा आप देखके हो तो बेटा बाबु देखो शखलता ना लगता नीचे जमीन पर भीछता है चारों तरप से लगेगा ऊपर लगया कि नीचे पूर्ड छेत्रफल बराबर इंग्लिस वाले लिख लेंगे टी ऐसे इक्वल क्या होता है बहुत पड़े हो ना देखो बाई सिंपल बात है यह जो कुछ बना है ना इसमें दो परकार की आकरती है एक बेलनाकार एक संकुआकार है तो बेलनाकार भाग का आपका छेत्रफल ट यहां पर लिखिये संपुण कायनवास का छेत्रफल बराबर बेलनाकार भाग का छेत्रफल प्लस यानि धन जंकुआ कार्भाग का च्हेत्रफ़ल तो बापू जो यए ना कार है आपका नीचे वाला उसका च्हेत्रफ़ल आपको पता है और प्लस नीचे ऊपर दो ब्रिद्धाकार है बीच में एक आयत क्या कार का ए तब बताएं हूं ना चालो ठीक है उपर जो संकुवाकार है उसका भी मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था पाई आर यल होगा पाई यार यल बराबर तेरची उचाई तरियक उचाई यही करना था तोटल एरिया आजाएगा आपका इसमें देखो भाईया पाई आर कामन ले लो तो टू एच बचेगा और प्लस यल बचेगा क्यों सही है ना पाई कमान 22 बटा साथ आर कमान क्या होगा चचा दो दिया ना बाबू आर कमान बेलन है याद रखना यह बेलन है यह संकु का भाग है तो जो आर है वो बेलन वाले पार्ट का है ब्रेकट में जा टू इंटु एच प्लस यल तिरची मुझाई 2.8 है नो प्रावलम हल कर लीजिए इनको करोगे तो 4.2 हो जाएगा 4.2 में बिटा जब तुम 2.8 जोड़ोगे ते 7 हो जाएगा देखो आर दो दस हांसी लेक चार दूश्य एक साथ साथ आएगा फाइनल में हम साथ कह सकते हैं इसको काड़ दो जो भी दिया है वो सब मीटर में दिया है सब मीटर में दिया है अगर सेंटीमीटर में दिया होता तो सेंटीमीटर का स्कॉयर आता चूंकि यह है एरिया है इसलिए हमेशा सेंटीमीटर स्कॉयर में आएगा परिमाप और होता तो केवल मीटर में आता केवल मीटर या केवल नवास का लागत क्या होगा खर्चा कितना लगेगा लिखिए लागत है टोटल कॉस्ट है हिंदी वाले लिख लेंगे कुल लागत देखो बाबू यहां पर आपको पता है चुकि वन मीटर स्क्वाइर का खर्चा है 500 रुपए लिखिए पुल लागत ऐसे लिखे निचे लिखिए चुकि वन मीटर स्क्वाइर की लागत बराबर 500 रुपए यानि चुकि वन मीटर स्क्वाइर की जो कॉस्ट है 500 है सो यानि इफ लिए 44 मेटर स्क्वाइर की लागत यानि काश्ट इक्वल 44 इन्टू 500 इक्वल 22,000 रुपए गुडा करना जानतों इसमें कोई दिक्कत नहीं ना किसी को चार का गुड़ा 44 का गुड़ा पांच में करोगे तो कर लो 220 आएगा दो जीरो बगल में उतर जाएगा इस तरह से आपका यह कोश्टन हो गया किसी को कुछ भी कहना तो बोलो फटा-फट नहीं ना लिख लीजिए इस्क्रीन साट ले लीजिए जल्दी से कोश्टन नमबर अगला बचों आज कलास छोटी सी रहेगी आप लोग कमेंट करके बताइए का कितना देर की कलास आप पढ़ना चाहते हैं फिलहाल मिलेंगे हम अगली कलास में बहुत बहुत हैं क्यूँ इसमें कुल जितने भी कोश्टन हैं हम सारे करवा देंगे आप घर किये क्या कहता है कि अधर साइब 13.2 अच्छा 10 के चल रही 13.2 का लाश्ट कोश्टन है लगडी के ठोस बेलन के पर अर्धगोला खोद कर निकालते हुए एक बस्तू बनाई गई है मदब लकडी का एक ठोस बेलन है जिसके दोनों किनारों को खोद करके अर्धगोला निकाल गया है देखो कुछ ऐसे जैसे क्या लकडी का एक बेलन था उसमें जैसे कहते हैं आप कोई ठोस चीज बनाओ मालों चावल बनायों किसी कूकर में या आपने कोई स्वीट अगरा बनाया मिठाई हो गयरा उसमें कर्चुल डालके चम्मच से निकाल लेते ना लोग तो गढ गढ़ा हो जाता है न तो वैसे यह है एक लकड़ी थी इसमें उसी तर बूज में पार जैसे मने बढ़ot करने निकाल ली घए है कि अर्द गोलाकार जैसे दिख रहा है आपको नीचे से भी उपर से भी ठीक है कि दिख रहा है उसके बाद क्या कहता है क्या जैसे कि साकृती में दिखाई गई जो मैंने भी दिखाया तो यह दि बेलन की उचाई दस सेंटिमेटर है और अधर की 33.5 है तो इस बस्तू का सं लेकिन काम चलाओ बन गया है समझ रहा हूं तो इसका जो रेडियस है बाबू यह आपका 3.5 है यह रेडियस वाला और इसकी उचाई दस है कि ऐसे ही तो कुछ कहा है ना आपको दिया है ना बस लिखिए वस्तू का संपूर्ण प्रिष्ट प्रिष्टिये छेतरफल बराब यह इंग्लिस में लिख लेंगे टोटल सर्फेस अर्याइड क्या करेंगे पता है इस बेल नाकार जो आकरती है इसका एरिया निकालंगे प्लस दो हेमिस्फेर एक निच्चे एक उपर बंद रहा है इनका भी निकालेंगे दोनों को जोडेंगे तब फाइनल आएगा ठीक है चाहे तो लिख लो यहां लिखो अधिकें लिख नहीं दो परियाप्त हो जाएगा आप लोगं लिख लेना ठीक है ऐसे इक लिखेंगे पृष्टिय छेत्रफल भेलनाकार भाग का चेत्रफल प्लस कि दो अर्द गोलों का छेतरफल थीक है तो बेलनाकार भाग का 2PiRH होगा बोलो होगा की नहीं है क्योंकि 2र्द गोले हैं तो आपका एक और 2pir isquire 2 और सफोरे Deputy copy of bar नों के न आपके सामने अग्या यहलौout कितना है तिंद और समलों 5 है न रखने के पहले इसमें काम कर लो थोड़ा सासान हो जाएगा इसमें कुछ कामनों ले लो मज़ा आ जाएगा चलो तो तो पाई यार कामन ले लेंगे तो यह प्लस आर प्लस आर बचे गा प्लस यह 3.5 और यह 3.5 कोई दिकत नहीं ना चलो यह आपको जाएगा दो गुड़े 22 यह आप काड़ दो तो 0.5 आएगा और यह हो जाएगा आपका 17 आप कहोगे 17 कईसे हो गया साधे तीन साधे तीन हो गया साथ और यह 10 यह 17 हो गया एक चीज और समझो आपको चाचा ही कहां चलागा यह आप सोचोगे ना देखो इसमें कुछ गरबर भी हो रहा है का देखो मैं डेटियल में आपको बताई देता हूं एक हो गया है यहां से यह भी हट जाएगा फाइनल में दो भी हट जाएगा लेकिन आप कंफ्यूज में ना रहो चलो यह भी ले लो 0.5 गुड़ा 17 देख और यह 17 था भाई यह 17 था तो यह आपका वन हो जाएगा इंटू 22 इंटू 17 दून 34 चार हांसी लाया तीन 17 दून 34 तीन 37 यह आपका अंसर आ गया 374 लेकिन सेंटिमेटर इसको यह लगाना नहीं भूलना वरना सब चोपट हो जाएगा है तो छात्रों इस तरह से आपका यह कुश्चन कंपलीट होता है और आपका यह एक्सरसाइज भी खतम हो गया 13.1 कुछ भी डाउट है किसी को तो बताओ नहीं ना 13.2 आप पढ़ेंगे अगली कलास में कमेंट करके बताईएगा आपको समझ में आगा कि नहीं आया तो बताना बता दिये जाएगा फिससे थैंक आप दोॉदी आपको समय नहीं उएगा पजब वह भी घन शीजाओा था मैं आपको समय होवो हैआ राओ जया है अई works प brought in आपको समय हो समय हो यहुदेगार जाज समय होली लाच, हो फिससक रूछर स्बदय करड़ीश तो झापको समय हो यह जाएएगा ज सुस्दुद।